अल्वर की किशनगड बास के पास आज सुबे रत और बोलेरो गाड़ी में आमने सामने की भीशन भिटन्थ हो गई बोलेरो में सवार एकी परिवार के पांच लोग गंबी रूप से खाये लोगे जिसमें एक महिला की मौत हो गई सुबे होई इस भीशन दुरगटा में गरीब आज़ा दर्जन लोग खायल हुए खायलों को गंबी अवस्ता में गरामिनों ने एंबुलेस 108 की साहता से खेरतल स्वास्ते केंदर में भर्ट कराया वोई तीन गंबी घायलों को चिकिसकों ने अलवर रेफर कर दिया अलवर में इलाज के दोरान वहां नुसरत नामक महिला ने दम तोड़ दिया बताया जा रहा है कि घने कोहरे के कारण यह हासा हुआ और उसके बाद आपस में कई वाहन किशनगडबास के समीब वर्तिक ग्राम कुल ताजपुर के पास घने कोहरे की कारण ट्रख में बोलेरों की जबरदस धिड़नतों गई और बलेरों में सवार आधा दरज़न लोग खायलों गे जानकरी के अनुसार बलेरों में सवार किशनगडबास चेतर के गराम पाटन के ये निवासी है हासे के बाद मुझूद गरामिनों ने एंबुलेस एक्टो आर्ट को फोल कर मोके पर बुलाया और सभी खायलों को बेठाकर इलाज के लिए किशनगडबास समुताइक स्वास्ते केंदर के लिए रवाना किया जिसके बाद इसकों ने आदर दरजन खैलों को गंभीर रवस्ता में होने के चलते अलवर रेफर कर दिया अलवर के लाज के दुरान वहां नुसरत नामक महिला की मौत हो गई पुलिस ने शवका पोश्ट माटम कराकर परीजनों को सौंदिया जिसके बाद में यहां अपने सरकार होस्पितल में उनको रफर कर दिया यहां से जरी तेलफोन सुचना मिली कि नुसरत जिसका इंड़ती हो गई है इसके पंचात नामे के लिए यहां पे मौके पिनोम्या अच्छने के बेच्छने के बीच में तक्क कर हुई है जिसमें पांच उथे इनी चारतीन के बच्छे थो एक खुद मेला थे महसरत और उनका ड्राइवर था है महसरत की इंगत्टी हो गई बागी जायल है वस्ता हमाई जो ग्यारिश मेरे बाई को बख्चे उसकी मितेश हमारे जाओं पाती मेवान पैर करके अपने पीर लूम अपने माबाब के मिलने जा रही है अचानक तुझारी पर इसाड़े में विजय कास्टास कि सन्वेगी प्रक चारा है तेज़ गती प्रक में प्रोम साइडा के बिलो रुप पतर माई गी इसमें पांच लोग आ लिए है लिए चार गच्टी है एक इन दिमाए यह लोगे का आप में विज़ यह लोगे का लिए लोगे है तेज के चेंगे के अबानाचारी विपने लोगे के लिए ऑड़ी प्रक में